तो आपका पहला स्वाल है कि किस गुप्त कालें सासक के समय चीनी यात्री फायान बारत आया था तो यह आया था चंद्र गुप्त दूतियों के सासंकाल में चीनी यात्री फायान है जो बारत आया था और इसकी वैक्ष़िया एक इस्थायान 46-411 मीइच तक चंदरकुत के राजे में रहा था ठीक है तो आपको आद रुखना है अगला सब्सक्षाइन है कि पर्याग प्रस्ष्ति किस लिपी में उत्केंड है पर्याग प्रस्ष्ति उत्केंड है ब्रामी लिपी में अगला स्वाल है कि अलंकरत कावे सेली का जनम दाता माना जाता है तो किसे माना जाता है बारवी को तो बारवी ऐसा वैक्ति है जिसे अलंकरत कावे सेली का जनम दाता माना जाता है अगला स्वाल है कि लिच्वी राजकुमारी कुमार देवी से विवा संबंद स्थापित किया था तो किस ने किया था चंदरगुत पर्थम ने ठीक है तो चंदरगुत पर्थम ने कुमार देवी से विवा किया था जो लिच्वी कुल की थे ठीक है लिच्वी कुल की कुमार आगला सौन है कि किस समंद्रगुत्की वीरता पर मुग्द होकर बारत रिहां था वह इसकार था विंसेट स्मित्थ वा alrededor Dennis इसने समुद्र गुप्त को बारत का नैपोलीन कहा था अगला स्वाल है कि गुप्त बंसावली का परिच्छे प्राप्त करने में कौन सा बिलेक मैतपुर्ण है तो बिलेक है सकंद गुप्त का बेतरी स्थमलेक है जो गुप्त बंसावली का परिच्छे प्राप्त करने में मै अगला स्वाल है कि अभी लिखी साक्सियों के आधार पर गुप्तों का आधि पूरुस था तो कौन था स्री गुप्त ठीक है स्री गुप्त है जो अभी लिखी साक्सियों के आधार पर गुप्तों का आधि पूरुस था कौन स्री गुप्त अगला स्वाल है कि पर्थम ने चलाया था अगला स्वाल है कि चंद्रगुत पर्थम के बाद उसका उत्रा धिकारी कौन बना तो बना था समुद्रगुप्त ठीक है समुद्रगुप्त है जो चंद्रगुत पर्थम के बाद उसका उत्रा धिकारी बना था कौन समुद्रगुप्त अगला स्वाल है कि समुद्र गुप्त की सामरिक विजियो के संदर में मुख्य स्रोत है तो मुख्य स्रोत क्या है प्रयाग प्रसस्ती ठीक है प्रयाग प्रसस्ती है जो समुद्र गुप्त की सामरिक विजियो के संदर में मुख्य स्रोत है अगला स्वाल है कि प्रयाग प्रस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि चंद्रगुप दित्य की विजियो का उलेख उसके किस अभी लेख में मिलता है तो यह मिलता है उदेगिरी गुआ लेख में उदेगिरी गुआ लेख में चंद्रगुप दित्य की विजियो का है जो उलेख मिलता है किस लेख में तो वह लेख है उदेगीरी गुआ लेख में अगला सॉब हैं कि चंदर कुप देत्यों ने गुप्त सामरेजी की कौन सी दो राजधानियां बनाई तो वह राजधानिया थी पाटली पुत्र वह उजजेनी ठीक है समुद्र गुप्त के दर्बार में, ठीक है, महान बोध विद्वान वबिक्षू वशू बंद को समुद्र गुप्त के दर्बार में सरक्षण है, जो प्राप्त हुआ था, अगला स्वाल है, कि चंद्र गुप्त विक्रमा दिते के दर्बार में नवरतनों में सबसे अगरण तो कौन था? काली्दास चंदरगुप्त विक्रमाAC के दर्बार नवरत्न कौन था? कालीदास मनसुर अभिलेक के रचनाकार है तो कौन है? वह उक्षबटी ??? मनसुर अभिलेक या मनसुर प्रशुष्वति truck के रचनाकार है क concentrating अगला स्वाल है कि किस सासक के काल में नालेंदा विस्वी द्याले की इस्तापना हुई तो आपको याद रखना है वह सासक काल है सासन है वह सासक के कुमार गुप्त कुमार गुप्त के सासन काल में नालेंदा विस्वी द्याले की है जो इस्तापना हुई थी तो आपको याद रखना है अगला स्वाल है कि 466 इश्वी में चीनी समराट सांग के दरबार में राजदूत भेज कर किस गुप्त समराट ने सुदूर चीन के साथ मेत्री पूर्ण समद को प्रगाड किया तो आपको याद रखना है तो मेत्री पूर्ण कारण था तो मेत्री पूर्ण कारण क्या था एक वद दो दोनों एक वद तीन दोनों ठीक है तो आपका सही जवब होगा उप्सन नमबर 4 ठीक है इसमें क्या है एक है अयोग्य उत्रा धिकारी और दूसरा है दूसरा गया है हुणो का अक्रमान ठीक है ये दोनों कारण से गुपतों के पतन हो गया था रिक का गुपतों का पतन हो गया था इन दोनों कारण़ों से ठीक है इसलिए आपका सई जवाब होगा उप्सन नमबर चार अगला स्वाल है कि हुनों में स्वरी भारत में हुनों का पर्थम सासक था तो कौन था तोर्मान तोर्मान है जो भारत में हुनों का पर्थम सासक था अगला सौल है कि किस गुप्त सासक ने उनों को बुरी तरह पराजित कर विक्रमा धित्ती की उपादी दारन की थी तो सकंद गुप्त ने टिकें तो सकंद गुप्त वागुप्त सासक था गुप्तकाल में पहली बार दिवानी और फोजदारी कानून भली भाती परिपासित किये गए थे किस काल में गुप्तकाल में किस अभीलेक सरप्रतम सतीप्रथा के बारे में कहा गया है कि गोपराज नामक सैनापति की सती हुई तो आपको याद रुखना है वो अभिलेग था एरन अभिलेग ठीक है एरन अभिलेग से प्राप्त होता है कि सरपृत्म सती प्रथा के बारे में कहा गया है कि गोपराज नामक सहनापती की सती हुई थी किस अभिलेग से प्राप्त होता है तो यह अभिलेग है एरन को गुप्तकाल में कहा जाता था तो क्या कहा जाता था दीनार ठीक है दीनार है जो सोने के शिक्कों को गुप्तकाल में कहा जाता था क्या कहा जाता था दीनार अगला सौल हैं कि गुप्त काल में भारत द्वारा विदिसों में निर्यात की जाने वाली सबसे महत्पूर्ण वस्तू थी तो क्या वस्तू थी? मसाले ठीक है मसाले हैं जो गुप्त काल में भारत द्वारा विद्यसों में निरयात की जाने वाली सबसे महत्पूर्ण वस्तू थी क्या थी मसाले अगला सौल है कि गुप्त राजाओं ने कौन से दर्म को राजस्रेय परदान किया तो वा किया था वैश्नम दर्म को राजस्रेय परदान किया था किसने गुप्त राजाओं ने अगला सौल है कि चंद्र गुप्त दित्य वा समुद्र गुप्त के सिको पर किस पक्सी के चित्र है तो यह है गरूड पक्सी के चित्र ठीक है गरूड पक्सी की चित्र किन सिको पर है तो आपको याद रखना है वसके चंद्रगुप दित्र और समुद्रगुप के सिको पर है अगला सौल है कि गुप्त काल में परशिद बहुत दार्षनिक था तो अधा उप्रोक्त सभी आरे देव वह संग वह सुबंद वह मेत्रेनात और दिगनात ये जो पाचोई हैं जो गुप्त काल में परशिद बहुत दार्षनिक थे अगला सौल है कि कलाव साहित्य के विकास की दृष्टी से किस काल को बारती इतियास का क्लासिक युग अथ्वा स्वार्न युग कहा गया है तो अगला सौल है गुप्त काल को बारती इतियास का क्लासिक युग अथ्वा स्वार्न युग कहा गया है किस काल को गुप्त काल को अगला स्वाल है कि गुप्तकालिन चितरकला के आवसेस कहां दिखाई देते हैं तो यह दिखाई देते हैं उप्युक्त सभी में बाग की गुफाओं में अजन्ता की गुफाओं में बादामी की गुफाओं में ये टिनों गुफाओं में गुपत्कालीन चित्रकला के अव सेस हैं जो दिखाई देते हैं ठीक है? तो आपको याद रखना है अगला स्वाल है कि गुप्त काल की मूर्थी कला का सरोतम अधारन है तो सरोतम अधारन क्या है सारनात की मूर्थी कि सारनात की मूर्थी है जो गुप्त काल की मूर्थी कला का सरोतम अधारन है क्या है सारनात की मूर्थी अगला सौल है कि निम्न में से कौन सी पुस्तक काली दास की है तो काली दास की पुस्तक का नाम बताना है तो काली दास की पुस्तक का नाम है मालिव कागने मित्र अभिग्यान साकुंदलम विक्रमोत वर्सियम वर अगुवनसम ये चारो नाटक हैं जो काली दास के चारो जो पुस्तके हैं वो काली दास की ही है इसलिए आपका सही जवाब होगा अपसा नमबर चार अगला सोल है कि परसिद गुप्त कालिन विद्वान बास ने किस पुस्तक की रचना की थी तो बास ने रचना की थी उप्युक्त सभी स्वपनवासवदता चारुदता अरुबंग ये तीनों जो पुस्तकों की रचना की थी यह की थी किसने बास ने अगला स्वाल है कि विश्णु सर्मा की विश्व परसीद पुस्तक है तो काम शुत्र किसन विद्वान की काम शुत्र रचना कि तो कामशुत्र कि अन्त्यायन की संपादन किसकाल में हुआ तो यह हुआ था गुप्त काल में, ठीक है, गुप्त काल में महाबारतयों रामायन का अंतिम रूप से संपाधन हुआ था, किस काल में, गुप्त काल में अगला स्वाल है कि चंद्र गुप्त देते ने किस सक सासक को अराया था गुप्त काल में जो भारत है युरोब से आगे था किस दुरिश्ची से या किस संदर्ब में तो विशाल जल्यान के संदर्ब में अगला स्वाल है कि समुद्र गुपत की प्रयाग प्रस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष कनाद ने सर परथम भार्त में पर्मानु परिकल्पना को पर्तिबादित किया था शनकी कुपटिकाल में भारत का सरवाधिक वैपार संपर्क था तो किस के साथ था दक्षिन पूरLi के लो तंब में किसouting साथ नाम है तो यह नाम है चंद्रगुप्त का नाम है ठीक है बहरोली के लोस्तम में किस सासा का नाम है तो आपको याद रखना है यह नाम है चंद्रगुप्त का अगला स्वाल है कि बीतरी अभिलेक में किसकी की विजे का विवरण है तो यह विवरण है सकंद गुपत की विजे का ठीक है किस में वरणन है भीतरी अभी लेक में किसकी विजे का वरणन है तो आपको याद रुखना है यह विजे है सकंद गुपत की विजे का वरणन यह विवरण ठीक है अगला स्वाल है कि कौन सा गु कि इत्सिंग के अनुसार स्रीगुप्त ने किस स्थान पर चीनी बोध तीर्थ यात्रियों के लिए एक मंदिर का दिर्माण करवाया था तो यह करवाया था मरग सिक्वन ने मर्ग सिक्वनस्थान पर चीनी बोध तीर्थयात्रियों के लिए एक मंदिर का निर्मान करवाय था अगला स्वाल है कि निमलिकी तबिलिकों में से किसमे सकंद गुप्त के राजेकाल में उणों के आकर्मन का उलेख है तो यह है भीत्री अभिलेक में जो सकंद गुप्त के राजिकाल में हूनों के आकरमनों का उलेक हैं किसमें है तो भीत्री अभिलेक में अगला स्वाल है कि राज ग्रहन मोकसानु ग्रह जिसका आर्थ है पराजीत राजाओ को उनके राजी लोटा देना की नीती किस सासक ने अपनाई थी तो यह नीती अपनाई थी समुद्र गुप्त में तो समुद्र गुप्त की नीती का नाम क्या है राज ग्रणा मोकसा ग्रण मोकसा की नीती किसने अपनाई थी तो आपको याद रखना है यह नीती अपनाई थी समुद्र गुप्त में और इस नीती की नुशार क्या था कि पर की प्रसीदी का कारण था क्या था वैपारिक मंदी अगला स्वाल है कि नम्लिखित में से किस विधा के लिए ब्रह्म गुप्त प्रसीद है तो यह प्रसीद है गणीत के लिए ठीक है गणीत विधा के लिए ब्रह्म गुप्त है जो प्रसीद है अगला स्वाल है कि देवगड का मंदिर किसका प्रतिक हैं तो देवगड का मंदिर हैं गुप्त स्थापते का प्रतिक हैं कौन सा मंदिर देवगड का मंदिर अगला स्वाल है कि मंदसोर अभीले का लेखक कौन था तो मंदसोर अभीले का लेखक था वत्सबट ठीक है वत्सबट है जो मंदसोर अबिले का लेकक था कौन वत्सबट अगला स्वाल है कि चंद्रगुप्त दितिये ने किस विदेशी जाती को पराजित किया था तो यह किया था सको को ठीक है सको को पराजित किया था किस ने किया था चंद्रगुप्त दितिये ने ठीक है चंद्रगुप्त दितिये ने सको को पराजित किया था अगला स्वाल है कि फायान के यात्रा विवरन का नाम है तो फायान के यात्रा विवरन का नाम है फाकोकी ठीक है फाकोकी है जो फायान के यात्रा विवरन का नाम है अगला स्वाल है कि चंद्रगुप जित्य का काल कौन से धर्म का चर्मप कर्षकाल था टो यह था उप्रोक्त सभी ठीक है बोध धर्म जेन धर्म ब्राह्मुत धर्मक यह tीनों का है जो चर्मुत कर्षकाल रहा था इसका च freightness का देचिका कालीरत देच कि गुप्त समथ का प्रारंब हुगा था तो कब प्रारंब हुगा था यह हुगा था 319 इश्वी में ठीक है 319 इश्वी में गुप्त समथ का है जो प्रारंब हो गया था अगला स्वाल है कि एलूरा की गुफाएं स्थित है तो एलूरा की गुफाएं स्थित है कहाँ पर महाराष्ट्र में ठीक है तो महाराष्ट्र में कौन सी गुफाएं स्थित है तो आपको याद रखना है यह स्थित है एलूरा की गुफाएं अगला स्वाल है कि अजन्ता की चित्रकला किस धर्म से समंदित है तो अजन्ता की चित्रकला समंदित है बोध धर्म से ठीक है तो बोध धर्म से समंदित चित्रकला का नाम क्या है तो वह है अजन्ता की चित्रकला जो बोध धर्म से समंदित है अगला स्वाल है कि निम्द में सिख किस गुप्ट सासक को संगीत से विशेश प्रेम था तो वह गुप्ट सासक था समंधर गुप्ट तो वह गुप्ट सासक था जिसको संगीत में विशेश प्रेम था अगला स्वाल है कि हुनो का उलेक खालिस्तान में हुआ है तो किस प्रिस्ति में या किस अभिलेक में उनों का जो लेख हुआ है तो आपको याद रखना है वो अभिलेक है स्कंद गुप्त के बीतरी स्थम अभिलेक में उनों का लेख हुआ है किस में स्कंद गुप्त के बीतरी स्थम अभिलेक में अगला स्वाल है कि समुद्र गुप्त ने किस परकार की स्वर्ण मुद्राय जारी की थी तो यह की थी उप्रोग सभी परकार की ठीक है गरूर परकार और धनूरदारी परकार की परसूर परकार और अस्वमेग परकार की व्यागरहिनन प्रकार और वीनावादन प्रकार की यानि कि आपका साई जवाब अपसर नमर चार उप्रुक सभी प्रकार की है जो स्वाण मुद्राय जारी की थी कि इसने समुद्र गुप्त ने ठीक तो आपको याज रुखना है इसलिए आपका सई जाब होगा उप्सन नमर 4 प्यूक्त सभी अगला स्वाल है कि गुप्त प्रसासन में पर्थम कूलिक पदाधिकारी से तात्प्रे हैं तो क्या तात्प्रे हैं इस से तात्प्रे है कि मुख्य सिल्पी ठीक है अंकन प्रार्म किया तो यह किया था कुमार गुप्त पर्थम ने ठीक है कुमार गुप्त पर्थम वह सासक था जिसने मुद्रव पर गरूर के स्थान पर मयूर का अंकन प्रार्म किया अगला स्वाल है कि गुप्त सासक चंद्र गुप्त पर्थम का उत्राधिकारी था प्रदान अधिकारी जो सार्वजनिक मंदिरों का भी प्रबंद करता था तो वह कौन था विने स्थती स्थापक जो सार्वनिक मंदिरों का भी प्रबंद करता था वह कौन है विने स्थती स्थापक अगला स्वाल है और यह आज का अंतिम स्वाल है कि चंद्रगुत पर्थम ने किस राजी की राजकुमारी से विवा कर अपनी इस्तती सुद्रड की थी तो चंद्रगुप पर्थम ने किस राजी की राजकुमारी से विवा कर अपनी राजी की स्तती है जो सुद्रड की थी ठीक है किस राजी की थी वह लिच्वी राजी की राजकुमारी थी जिसने व आपको वीडियो कैसा लगा मैं कमेंट बॉक्स कमेंट करें जरूर बताए अगर आपके लिए वीडियो थोड़ा सा भी अल्पूसा भी दुआ हो तो वीडियो को लाइक और चल को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद